नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया और इस उम्मीद के साथ कि आप सभी अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और सकारात्मकता के साथ अपनी पूरी दिनचर्या का पालन कर रहे होंगे। आइए शुरुआत करते हैं, जो अहम खबरें हैं उन पर नजर डालेंगे। केंद्र सरकार ने कोरोना संक्रमण फैलने से रोकने के लिए जारी लॉकडाउन को और दो हफ्ते के लिए बढ़ाने का फैसला किया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत फैसला लेते हुए लॉकडाउन दो सप्ताह यानी कि 17 मई तक बढ़ा दिया है। देश में 40 दिनों का लॉकडाउन 3 मई को पूरा हो रहा था। हालांकि इस बार ग्रीन और ऑरेंज जोन में शर्तों के साथ कुछ छूट भी दी जाएगी, लेकिन social distancing के नियम पहले की तरह जारी रहेंगे। गृह मंत्रालय की ओर से जारी आदेश में ये कहा गया है कि लॉकडाउन से कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में देश को काफी लाभ हुआ है। लॉकडाउन के दौरान रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन के लिए अलग-अलग गाइडलाइंस तैयार की गई हैं। केंद्र सरकार ने संक्रमण के आधार पर पूरे देश को तीन क्षेत्रों में बांटा है। सात सौ सैंतीस जोनों में 130 रेड जोन, दो सौ चौरासी ऑरेंज जोन और एक 319 ग्रीन जोन घोषित किए गए हैं। ग्रीन जोन में सभी बड़ी आर्थिक गतिविधियों की छूट दी गई है, साथ ही बसों का परिचालन भी यहां पर हो सकेगा। हालांकि इन इलाकों में भी cinema hall, mall, sports complex बंद रहेंगे। वहीं ऑरेंज जोन में बसों के परिचालन की छूट नहीं होगी, लेकिन कैब की अनुमति होगी। यहां इंडस्ट्रियल एक्टिविटी भी शुरू होगी। वहीं रेड जोन में कोई रियायत देने का फैसला फिलहाल नहीं लिया गया है। इस बीच गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को चिट्ठी लिखकर दूसरे राज्यों में फंसे मजदूरों, छात्रों, पर्यटकों और श्रद्धालुओं को वापस घर लाने के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने की अनुमति दी है। गृह मंत्रालय ने इसके लिए राज्यों से रेलवे बोर्ड से संपर्क कर योजनाएं बनाने का निर्देश दिया है। रेलवे ने कहा है कि ऐसे लोगों की वापसी के लिए श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं। गृह मंत्रालय ने साफ कर दिया है कि जरूरी सामान वाले ट्रकों को आवाजाही के लिए पास की जरूरत नहीं है और आवश्यक वस्तु की आपूर्ति जो है वो लगातार जारी रहेगी। भारत में कोरोना संक्रमित मरीजों के ठीक होने की दर में लगातार वृद्धि हो रही है। रिकवरी रेट है जो बढ़कर पच्चीस दशमलव तीन सात फीसदी हो गया है। पिछले 24 घंटे में पाँच सौ चौसठ मरीज जो हैं वो ठीक हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक अब तक नौ हजार चौसठ मरीज स्वस्थ होकर घर वापस लौट चुके हैं। वहीं देश में पिछले 24 घंटों में एक हजार नौ सौ तिरानवे नए मामले भी सामने आए हैं और इसके साथ ही कोरोना संक्रमितों की जो संख्या है वो पैंतीस हजार तीन सौ पैंसठ पर पहुंच गई है। हालांकि इसमें से केवल पच्चीस हजार सात मामले ही फिलहाल एक्टिव हैं।
भारत में कोरोना वायरस के प्रसार को देखते हुए अभी 35 लाख आरटीपीसीआर किट की मांग है। केंद्र सरकार के मुताबिक उसे अब तक तेरह लाख पिछहत्तर हजार किट मिल चुके हैं और बाकी इक्कीस दशमलव तीन पाँच लाख किट के लिए आईसीएमआर ने ऑर्डर दे दिया है। अधिकार प्राप्त समूह के अध्यक्ष पीडी वाघेला ने बताया है कि देश में करीब दो करोड़ पीपीई किट की मांग है, जिसमें से एक दशमलव चार दो करोड़ किट घरेलू बाजार से खरीदे जा रहे हैं और दो दशमलव दो दो करोड़ किट के ऑर्डर दिए गए हैं, जबकि देश में प्रतिदिन एक दशमलव आठ सात लाख किट का उत्पादन जो है वो किया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि हालात को देखते हुए पचहत्तर हजार वेंटिलेटर की मांग है। इनमें से करीब उन्नीस हजार वेंटिलेटर उपलब्ध हैं और बाकी के इकसठ हजार वेंटिलेटर के लिए ऑर्डर दे दिया गया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने शुक्रवार को उड्डयन क्षेत्र को और अधिक कुशल बनाने के लिए एक बैठक की। बैठक में भारतीय एयर स्पेस का प्रभावी ढंग से उपयोग करने पर चर्चा हुई ताकि उड़ान का समय कम हो और जनता को फायदा हो। बैठक में अधिक राजस्व उत्पन्न करने के साथ साथ हवाई अड्डों की दक्षता बढ़ाने के लिए नागरिक उड्डयन मंत्रालय को तीन महीनों के भीतर निविदा प्रक्रिया शुरू करने के लिए कहा गया है। साथ ही पीपीपी के आधार पर छह और हवाई अड्डों को सौंपने की प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए भी कहा गया। बैठक में ई डीजीसीए परियोजना की भी समीक्षा की गई। इस बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण सहित कई वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित रहे। कोरोना वॉरियर्स को धन्यवाद देने के लिए रविवार यानी कि कल देश के सशस्त्र बल फ्लाई पास्ट करेंगे। इस दौरान एयरफोर्स श्रीनगर से तिरुवनंतपुरम और डिब्रूगढ़ से कच्छ तक फ्लाई पास्ट करेगी। Chief of defence staff general Bipin Rawat ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये जानकारी दी। उनके साथ ही army chief general Manoj Mukund Naravane, air chief marshal B S Dhanoa और एडमिरल करमबीर सिंह मौजूद रहे। नौसेना भी तीन मई को अपने युद्धक जहाजों को तटीय क्षेत्रों में तैनात करेगी और उसे रोशनी से जगमगाएगी। साथ ही नेवी के हेलीकॉप्टर कुछ अस्पतालों पर फूल बरसाएंगे। वहीं पुलिस बलों के समर्थन में सशस्त्र बल पुलिस मेमोरियल पर माल्यार्पण करेंगे। कोरोना वायरस की चेन को तोड़ने और संक्रमित लोगों का पता लगाने के लिए बिहार में डोर टू डोर स्क्रीनिंग की जा रही है। राज्य के सभी जिलों में स्वास्थ्य विभाग की तकरीबन 2000 टीमें इस काम में जुटी हैं। टीम लोगों की ट्रेवल हिस्ट्री का पता लगाने की कोशिश कर रही है, जिससे कि आसानी से कोरोना संक्रमित मरीजों का पता लगाया जा सके और शुरुआती चरणों में ही प्रभावी इलाज किया जा सकेगा। बिहार में तेरह जिले रेड जोन में शामिल हैं।
दिल्ली से सटे हरियाणा में फरीदाबाद, सोनीपत और बहादुरगढ़ के बाद अब गुरुग्राम बॉर्डर को भी सील कर दिया गया है। राज्य सरकार के आदेश के मुताबिक पैदल आने जाने वालों पर भी सख्ती बरती जा रही है। गृह मंत्रालय के आदेश के मुताबिक जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों को सीमा पार आने जाने की अनुमति होगी, लेकिन बॉर्डर पर इन लोगों की भी पहले रैपिड टेस्टिंग किट से जांच की जाएगी और उसके बाद ही निगेटिव रिजल्ट आने के बाद उन्हें आगे जाने दिया जाएगा। चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र की रिक्त विधान परिषद सीटों पर चुनाव कराने का ऐलान कर दिया है। आयोग के इस फैसले से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को राहत मिली है। चुनाव आयोग ने प्रदेश की रिक्त हुई नौ विधान परिषद सीटों पर 21 मई को चुनाव कराने का ऐलान किया है। आयोग ने कहा कि महाराष्ट्र विधान परिषद की रिक्त सीटों पर कोरोना के मद्देनजर विशेष दिशा निर्देशों के तहत चुनाव कराया जाएगा। दरअसल उद्धव ठाकरे ने 28 नवंबर 2019 को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। ऐसे में उन्हें छह महीने के भीतर विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य होना अनिवार्य है, जिसकी समय सीमा 27 मई को समाप्त हो रही है। और अब बात दुनिया भर से कोरोना की स्थिति की। पूरे विश्व में तैंतीस लाख बीस हजार से ज्यादा लोग कोरोना से अब तक संक्रमित हो चुके हैं। वहीं दो लाख चौंतीस हजार से ज्यादा लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। अमेरिका में सबसे ज्यादा दस लाख पचानवे हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं और साढ़े तिरसठ हजार से अधिक लोगों की मौत हुई। इटली में करीब दो लाख पांच हजार लोग कोरोना से संक्रमित हैं और करीब अट्ठाईस हजार लोगों की मौत हुई है। स्पेन में अब तक दो लाख उनतालीस हजार से ज्यादा संक्रमण के मामले सामने आए हैं, वहीं साढ़े चौबीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हुई। वहीं रूस एक लाख से अधिक संक्रमितों के साथ दुनिया का आठवां देश बन गया है। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, और अगले बुलेटिन में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। लॉकडाउन के दौरान जो भी दिशा निर्देश दिए गए हैं उनका पालन करिए। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।